हमने देखा पिछली बारी क्या है कि हमें कुछ इशू आ रहे थे ज्वाइन करने में। एक तो इशू इस कारण था कि मेरे जो बाहर नेट चल रहा था और अंदर भी ही वो कन्फ्लिक्ट कर रहा था, क्योंकि डीएनएस और भी था मेरे पास से, क्योंकि एक जब हम नेट एक्सेस करते हैं बाहर से तो वो वाला भी डीएनएस एक्टिवेट था। तो अब मैंने क्या किया है कि भाई जो बाहर वाला है वो जो इंटरनेट बंद कर दिया है। अब दोबारा से मैंने सिस्टम्स को रीस्टार्ट किया है। कई बारी ट्रबल्स आनी, जो प्रॉब्लम्स आनी, वो भी बहुत ज़रूरी होते हैं, उससे कई बारी आप ज़्यादा अंडरस्टैंड करते हो। इसलिए मैं पहले वाली भी वीडियोस मतलब प्लेलिस्ट में डाल दूंगा कि ये इश्यूज़ आ सकते हैं, फिर troubleshoot करना बहुत ज़रूरी होता है। तो हमने उसके बाद 2016 सर्वर को दोबारा से रीस्टार्ट कर दिया और विंडो 10 को भी मैंने दोबारा से रीस्टार्ट कर दिया है। तो उसके बाद मैं वापस विंडो 10 के ऊपर जाता हूँ। विंडो 10 पे जाके हम एक कमांड चलाते हैं, वही N S lookup C sixteen dot example dot com. पिछली बार हमने देखा था वो रिजॉल्व नहीं कर पा रहा था प्रॉपरली, पर अब उसने क्या कर दिया है, हमें एड्रेस प्रॉपरली दिखा दिया है। फिर ध्यान रखो कि हमने जब भी इसको networking में लेके आना है, domain की networking में, एक बार फिर मैं दिखा देता हूँ कि क्या ऑप्शंस आपने चूज़ करने हैं। आपने सबसे पहले डीएनएस का एड्रेस स्पेसिफाई कर देना है। तो यहाँ पे प्रॉपर्टीज़, तो यह एड्रेस है, तो हमने यहाँ पे डीएनएस का एड्रेस दे दिया था, क्योंकि वो दिक्कत ये है कि यहाँ नेट भी चल रहा था तो वो कुछ कन्फ्लिक्ट वगैरह हो रहे थे। तो मैं अब इसको वापस हम domain में ज्वाइन करके देखते हैं कि क्या होता है। तो हम यहाँ पे राइट क्लिक करके प्रॉपर्टीज़, चेंज सेटिंग्स, चेंज, हम फिर domain का नाम स्पेसिफाई कर रहे हैं example dot com, okay. हम यूज़र नेम स्पेसिफाई कर रहे हैं एडमिनिस्ट्रेटर, that mean जो domain कंट्रोलर का जो मेन यूज़र है उसका एडमिनिस्ट्रेटर है और उसका जो भी पासवर्ड है वो हमने दे दिया। ओके, अब हमारे पास कोई इशू नहीं आना चाहिए। तो ये भी बहुत ज़रूरी है, इसलिए मैं पहली वीडियो भी इसमें प्लेलिस्ट में रहेगी ताकि आपको ये भी पता लगे कि क्या ट्रबल्स आ रही हैं। हैं। तो अब हमारे पास कोई इशू नहीं है। वो क्या था कि बाहरला नेट, क्योंकि उसका भी अपने डीएनएस होते हैं, तो वो कन्फ्लिक्ट कर रहा था, तो रिजॉल्व नहीं हो पा रहा था, तो हमने ओके कर दिया। ओके, रीस्टार्ट, क्योंकि बहुत ही सिंपल प्रोसेस होता है, ऐसा कोई ऐसे प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए थी, बट कई बारी हमारी और भी कई चीज़ें साथ साथ चल रही होती हैं तब ये इशू आ जाता है। तो हमने देखा कि हमारा अब बहुत क्विकली क्या आ गया है, domain के अंदर आ गया है। तो इसलिए आपने क्या करना है, पहले domain को ज्वाइन करने से पहले एन एस लुकअप से नेम सर्वर लुकअप, तो आपको बता देता है कि प्रॉपरली रिजॉल्व हो रहा है कि नहीं हो रहा। तो अब हमारा Computer क्या है, domain को ज्वाइन कर गया है। तो अब हमने किस यूज़र की तरह लॉगिन करना है, नहीं टेस्ट यूज़र की तरह नहीं, अदर यूज़र की तरह। हमारा जो यूज़र क्या है, नन्नू है, जो भी हमने पासवर्ड दिया है उससे हम लॉगिन करके देखते हैं। तो ये हमारी domain की networking होगी कि domain कैसे इम्प्लीमेंट करना है, क्लाइंट को कैसे ज्वाइन करना है। तो अब वो क्या करेगा, जो भी वहाँ पे हम यूज़र बनाएंगे, या अगर सपोज हम एक आनिया यूज़र वहाँ पे बनाते हैं तो कोई इशू नहीं है, वो भी बाय डिफ़ॉल्ट किसी भी क्लाइंट सिस्टम से लॉगिन कर सकता है। हमारे केस में हमने domain कंट्रोलर ले लिया है, domain क्लाइंट एक के लिए है। आप अपने केस में दो चार सिस्टम्स को domain में लेके आ सकते हो। तो हमने एग्जांपल के तौर पे हमारे पास एक domain कंट्रोलर है, एक क्लाइंट है। तो अब हम नन्नू यूज़र की तरह काम कर रहे हैं। तो मैं अभी इसको एक बारी रीस्टार्ट कर देता हूँ। That mean हमारा जो ये है, हम सक्सेसफुली जो जो domain में है उसको ज्वाइन करने के काबिल हो गए हैं। मैं फिर एक बारी स्क्रीनशॉट्स दिखा देता हूँ कि आपने सबसे पहले क्या करना है, ये एड्रेस वगैरह डीएनएस का दे देना है। उसके बाद आपने जहाँ से आपने नेम और वर्क ग्रुप दिया था वहाँ पे जाके आपने चेंज कर देनी है, domain का नाम स्पेसिफाई कर देना है, एग्जाम्पल डॉट कॉम। आपसे वो यूज़र नेम पर जिसके पास परमिशंस हैं domain में ज्वाइन करवाने की, तो हमने एडमिनिस्ट्रेटर और उसका पासवर्ड दे दिया, ओके कर देना है। रीस्टार्ट बोलेगा तो रीस्टार्ट कर देना है आपने, और फिर आप वो रीस्टार्ट बोलेगा, रीस्टार्ट कर दिया तो आपसे पूछेगा अदर यूज़र की तरह आपने लॉगिन कर लेना है। तो आप जब इसे स्पेसिफाई करोगे आप लॉगिन कर देना है। तो इस तरह हम ने क्या देख लिया कि domain की networking के अंदर जो सबसे बढ़िया बात है वो क्या है कि सेंट्रलाइज ऑथेंटिकेशन। पर और भी हम एडवांटेज देखेंगे कि क्या है, क्या हम कुछ रिस्ट्रिक्शंस वगैरह लगा सकते हैं कि भाई ये यूज़र इस Computer से लॉगिन कर सके, इससे ना कर सके, क्या टाइम बेस्ड रिस्ट्रिक्शन लगा सकते हैं। तो अगले वीडियोस में हम देखेंगे कि और क्या बेनिफिट्स हैं कि जब हम domain की networking करते हैं, तो ये सारा कुछ देखेंगे।